जब वो स्मार्टफोन लॉन्च हुआ था बिल्कुल इंडियन मार्केट में बिल्कुल तबाही सा मचा दिया था, क्योंकि जो स्पेसिफिकेशन में जो प्राइस में वो स्पेसिफिकेशन दे रहा था कोई भी स्मार्टफोन कंपनी उस स्मार्टफोन को उस प्राइस में नहीं दे पा रहे थे। मैं बात कर रहा हूँ honor की तरफ से आने वाला honor play smartphone का। दोस्तों ट्वेंटी थाउजेंड में वो स्मार्टफोन लॉन्च हुआ था, लेकिन अभी वो स्मार्टफोन तकरीबन आपको बारह हज़ार पाँच सौ रुपये में मिल जाएगा किरिन का नाइन सेवेंटी चिपसेट के साथ। दोस्तों ये वीडियो आखिर तक देखते रहिए। मैं आज आपको बताने वाला हूँ फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर वो स्मार्टफोन अभी मिल रहा है, तो ये ये स्मार्टफोन को आपको खरीदना चाहिए या आपको अवॉइड करके दूसरे स्मार्टफोन के तरफ चले जाना चाहिए। दोस्तों मैं बात करूँ उसके स्पेसिफिकेशन के बारे में, अभी भी यहाँ पर आपको बहुत ही तगड़ा स्पेसिफिकेशन देखने को मिलता है। सिक्स पॉइंट थ्री इंच का आपको डिस्प्ले मिलता है, फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले का रेजोल्यूशन है। हालांकि गोरिल्ला ग्लास नहीं मिलता है, लेकिन जो स्क्रीन का जो क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये गेमिंग सेंट्रिक स्मार्टफोन है। चार जी बी का यहाँ पर आपको D D R four X वाला आपको रैम मिलता है। ऐसा नहीं कि आपको आउटडेटेड रैम दिया जाए, ऐसा नहीं है। जो सिक्सटी फोर जी बी का जो स्टोरेज मिलता है ये भी आपको U F S two point one वाला आपको स्टोरेज देखने को मिलता है, मतलब स्टोरेज भी अच्छा खासा है। सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज है। हालांकि ये स्मार्टफोन में कॉन्स भी है, डेडिकेटेड एस डी कार्ड का स्लॉट नहीं है, मेटल यूनिबॉडी के साथ आता है। और पीछे के साइड आपको जो सिक्सटीन प्लस टू मेगापिक्सल का जो सेंसर मिलता है F two point two aperture के साथ आता है। मतलब कैमरा का जो क्वालिटी है इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, मैं फ्रैंकली बोल देता हूँ, इतना ज़्यादा अच्छा क्वालिटी इसका आपको आउटपुट देखने को नहीं मिलेगा। फ्रंट में आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, तीन हज़ार सात सौ पचास एम एच का बैटरी मिलता है, टाइप सी का पोर्ट मिलता है, इमोशन you I nine का अपडेट आ चुका है, एंड्रॉइड पाई का अपडेट भी आ चुका है, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। अब आते हैं ये स्मार्टफोन खरीदना चाहिए या नहीं। दोस्तों ये स्मार्टफोन अभी फोर्टीन थाउजेंड में मिल रहा है, लेकिन अगर आप एच डी एफ सी का कार्ड यूज करते हैं तो आपको तकरीबन बारह हज़ार पाँच सौ में मिल जाएगा। तो मैं बोलूँगा ये स्मार्टफोन को आज के टाइम आपको अगर फिफ्टी फिफ्टी चांस, अगर आपको कैमरा इतना ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं है तो ये स्मार्टफोन को आप ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको कैमरा बहुत ही ज़्यादा प्रायोरिटी है आप लोगों के लिए तो मैं आपको बोलूँगा ये स्मार्टफोन को आप अवॉइड कर लीजिए, क्योंकि ये स्मार्टफोन का कैमरा इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। जो सिक्सटीन मेगापिक्सल का जो कैमरा है F two point two aperture के साथ आता है। हालांकि फोर्टीन थाउजेंड में आपको रियलमी टू प्रो जैसे स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको सोनी का M X three nine eight वाला सेंसर देखने को मिलता है F one point seven aperture के साथ। और यहाँ पर आपको रेडमी का नोट सिक्स प्रो देखने को मिल जाता है, जो हालांकि स्नैपड्रैगन सिक्स थर्टी सिक्स है, लेकिन परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक है। यहाँ पर आपको जो कैमरा का परफॉर्मेंस कहीं ज़्यादा बेटर मिलेगा। दोस्तों मैं आपको बोलूँगा अगर आप परफॉर्मेंस के लिए एक स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आज के टाइम पर आप honor का जो प्ले स्मार्टफोन को खरीद सकते हैं, लेकिन अगर आपको कैमरा प्रायोरिटी है तो मैं आपको बोलूँगा ये फ़ोन को थोड़ा दूर से ही जाना आपके लिए सही होगा, क्योंकि कैमरा इतना ज़्यादा ये स्मार्टफोन का अच्छा नहीं है। दोस्तों अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आप honor का प्ले स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ये honor का प्ले स्मार्टफोन को खरीद सकते हैं। दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।